हाय फ्रेंड्स, मैं pinki, मैं आप सबको स्वागत करती हूँ मेरा चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक पैड का रिव्यू करने वाली हूँ। इसका फर्स्ट पार्ट आ, आ चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में कैसा है इसका आ, मतलब पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप लोग एक बार चेकआउट कर लो, ठीक है। उसके बाद ही सेकेंड पार्ट देखो। आ, ये पैड एक्चुअली कैसा है, मैंने ये पैड यूज़ की थी अपना पीरियड के टाइम में। तो ये पैड कैसा है, इसका मतलब कितना देर तक ये स्टे करता है, कैसा इसका टॉप सीट है, सब कुछ मैं आज बताऊंगी। तो प्लीज़ चैनल को sascribe करके रखो और वीडियो देखने के लिए, और पूरा वीडियो देखिएगा, तब आपको आइडिया मिल जाएगा ये पैड खरीदना है कि नहीं खरीदना है। ज़्यादातर मैं टीनेजर गर्ल्स को बोल रही हूँ, और जो जो अगर गर्ल्स या वुमेन अगर ये पैड अभी तक यूज़ नहीं की हो तो प्लीज़ ये पैड का जो रिव्यू है प्लीज़ देख देखिए, तब आपको एक छोटा सा आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं बार बार बोल रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पैकेज में सारा कुछ डिटेल्स दिया हुआ है, कैसे आप यूज़ करोगे, कैसे इसको थ्रो करोगे, इसका मैन्युफैक्चर, इसका सब कुछ डिटेल्स, ऑल डिटेल्स दिया हुआ है। मेन है छत्तीस रुपया में एक्सेल पैड, मतलब 280 एम एम का, ठीक है, काफ़ी लंबा है, 280 एम एम का पैड ये दे रहा है, ठीक है। छत्तीस रुपया में मार्केट प्राइस में मुझे बत्तीस रुपया मिला है। ऑनलाइन से मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी तो मुझे बत्तीस रुपया में, जियो मार्ट से मैंने ऑर्डर की थी तो मुझे बत्तीस रुपये में छः पैड मिल गया था, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारा कुछ क्लेम करता है, ठीक है, ऑर्डर को कंट्रोल करता है, उसके बाद वाइडर बैग है, लीक लॉक मतलब ब्लड को लॉक कर देता है, बहुत कुछ पैड में लिखा हुआ है, मतलब कंपनी ने इसका क्लेम किया है, लेकिन एक्चुअली में कैसा है चलिए देखते हैं। तो पैड ऐसा आता है, ओपन आता है, मतलब अलग से जो पेपर आता है, जो डिस्पोजल पेपर आता है वो पेपर से नहीं हो नहीं है, सीधा पैड आता है। आपको इसको डबल प्रोटेक्शन में रखना पड़ेगा, ठीक है। इसको पैड खरीद के लेके और एक का मतलब प्लास्टिक पेपर में अच्छा से ठीक मतलब ये करके रखना पड़ेगा। खुला अगर छोड़ दोगे तो इसमें कोई भी जर्म आ सकता है, या जो कॉकरोच कॉकरोच अगर आपका घर में है, कॉकरोच बैठ सकता है, ठीक है, कॉकरोच मच्छर कोई भी बैठ सकता है। तो आपको अलग से पेपर से सिक्योर करके ये पैड रखना होगा। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इसमें क्लेम किया हुआ है। ये बैक वाइडर बैक है, हाँ ये वाइडर बैक ही है, ठीक है। सामने में देखिए फ्रंट में देखिए स्मॉल है, यहाँ पे वाइडर बैक है, ठीक है। ये टू एटी एट्टी एम एम का है, हाँ ये टू एटी एम एम का ही है, ठीक है। तो ये इसका टॉप सीट प्लास्टिक की टॉप सीट है, ये मैक्सी पैड में आता है, ठीक है। अब मैं इसका आ, ये जेल बेस पैड नहीं है, ठीक है, ये जेल बेस पैड नहीं है। आ, किसी किसी को मतलब धारणा है ये पैड जेल बेस है, लेकिन ये पैड ये पैड जेल बेस नहीं है। यहाँ पे आ, ग्रीन कलर का ऐसा दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन ये जेल बेस पैड नहीं है, ये कलर है, ये जेल नहीं है, एडेड जेल इसमें नहीं है। आ, इसका जो थिन आता है चालीस रुपये में छः पैड, और इसी यही साइज का है, अल्ट्रा थिन आता है, उसमें जेल है, लेकिन ये जो Whisper चॉइस नॉर्मल जो ये पैड है इसमें जेल नहीं है, ठीक है। तो आप अगर सोच रहे हो ये जेल बेस पैड है, ये जेल बेस पैड नहीं है। और एब्जॉर्बेशन इसका अच्छा है, गुड है, क्विकली एब्जॉर्ब हो जाता है, ब्लड स्प्रेड भी कर देता है, ठीक है, चारों तरफ स्प्रेड हो जाता है। तो ये सब आ, जो खासियत इस पैड में बहुत ही अच्छा लगा मुझे, ठीक है। और ये बात है, आप ये पैड कब कब यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये पैड आप हेवी फ्लो में यूज़ कर सकते हो, हेवी फ्लो में तीन से साढ़े तीन घंटा ये दे देगा, ठीक है, तीन चार घंटा आराम से ये पैड आपको टाइम दे देगा। तो हेवी फ्लो में, मीडियम फ्लो में आप आराम से ये पैड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नाइट में अगर बोलो तो नाइट में आप जो डबल एक्सेल का पैड है वही लेना समझदारी होता है, क्योंकि नाइट में कहाँ अगर ब्लड लग जाएगा तो हम लोग रिस्क नहीं लेते हैं। तो उसके लिए आप डबल एक्सेल पैड यूज़ करो, नॉर्मल डे टाइम में आप ये पैड आराम से यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसका क्या क्या खासियत है, खासियत में है ये, ये जो पैड है इसका टॉप सीट है, प्लास्टिक की टॉप सीट है, ठीक है। जिसको प्लास्टिक टॉप सीट अच्छा नहीं लगता है, रैशेस होने का चांस है, वो मत लीजिए, ठीक है, क्योंकि प्लास्टिक ठीक ही है, प्लास्टिक बहुत ही सॉफ्ट प्लास्टिक है, तभी भी किसी का स्किन ज़्यादा सेंसिटिव होता है तो उसको रैशेस निकल जाता है। तो प्लास्टिक की अगर एलर्जी है, प्लास्टिक की स्किप करो, ठीक है। आ, तो जिसको ये टॉप सीट प्लास्टिक ही है, इसका स्टिकीनेस भी ठीक ठाक ही है। और ये विंग्स दिया हुआ है, इसका वाइडर विंग्स दिया हुआ है, पेंटी में अच्छा से स्टिक हो जाता है, श्रिंक नहीं करता है, अच्छा से बैठे रहता है, ठीक है। और ये पैड ब्लड को अच्छा से एब्जॉर्ब करके चारों तरफ मतलब स्प्रेड कर देता है, ठीक है। और हाँ, एक बात है, ये पैड में थोड़ा गर्मी फील होता है क्योंकि प्लास्टिक कवर है, ठीक है। और गर्मी फील होता है। और हम ये पैड जब आप पैंटी मतलब यूज़ करोगे उस टाइम देखिएगा, जब बैठिएगा तो ये पैड थोड़ा चिपक जाएगा आपका स्किन से, ठीक है। वो थोड़ा <clears throat> ऑड लगता है, पैंटी को बार बार एडजस्ट करता है, कर, करना पड़ता है। तो ये पैड थोड़ा मतलब चिपकने का टेंडेंसी है क्योंकि ये प्लास्टिक टॉप सीट का है इसलिए, ठीक है। और ब्लड इसका दिखता है, मतलब ऊपर में दिखता है, नहीं नहीं दिखता है, हल्का हल्का रेड रेड दिखता है, ब्लड नीचे में ही रहता है। हाँ, प्रेशर देने में ब्लड ऊपर आता है क्योंकि ये जेल बेस पैड नहीं है, तो इसलिए जब ओवर हो जाता है, शुरू में नहीं होता है, जब ओवर हो जाता है पैड, लोड हो जाता है ब्लड से, तब अगर प्रेशर दो तो ब्लड निकल के आता है, ठीक है। तो ये सब है, लेकिन ये पैड काफ़ी अच्छा है, काफ़ी इसका टाइमिंग मतलब तीन चार घंटा आराम से दे देता है, वो मुझे अच्छा लगा। तो काफ़ी इसका मतलब डिटेल्स में मैं आ, शायद आप लोग को समझा पा रही हूँ कैसा पैड है, ठीक है। तो <clears throat> आई होप आपको अच्छा लगा वीडियो। तो इसका छोटा सा मैं रिकैप कर दूंगी, चलिए इसका क्विकली रिकैप कर लेते हैं, ठीक है। ये इसका साइज है टू एट्टी एम एम, ठीक है, एक्सेल साइज का है। इसका टॉप सीट है, प्लास्टिक की टॉप सीट है। स्टिकीनेस इसका बढ़िया है, स्टिकीनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा से स्टिक होता है पैंटी में, ठीक है। और इसका विंग्स काफ़ी अच्छा मतलब चौड़ा है, पैंटी में अच्छा से स्टिक होके बैठे रहता है, स्ट्रिंग नहीं होता है, पैंटी में अच्छा से चिपक के रहता है। तो ये बात मुझे अच्छा लगा। और ये इसका टॉप सीट प्लास्टिक ही है, भीतर का जेल बेस नहीं है ये, ओनली फॉर ये पैड मतलब देखने में लग रहा है जेल है, यहाँ पे जेल बेस पैड नहीं है, ये कलर है, ब्लू कलर है, आ, भीतर में कॉटन, नॉर्मल कॉटन पैड है। ये पैड ठीक है, मैक्सी पैड में ये पैड आता है, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। इसका थिकनेस काफ़ी अच्छा है, काफ़ी मोटा थिकनेस है इसका, बैक साइड वाइडर है, तो ब्लड मतलब एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन हम लोग को देता है। और ब्लड अच्छा से एब्जॉर्ब हो जाता है, एब्जॉर्ब होके नीचे में आ जाता है। यहाँ पे कोई स्ट्रेन नहीं दिखता है, हल्का हल्का रेड रेड रेडिश दिखता है, लेकिन स्ट्रेन नहीं दिखता है, भीतर में चल जाता है। ये पैड दबाने से ब्लड आ जाता है ऊपर में, इसका प्रेशर पड़ने में आ जाता है, ठीक है, ब्लड आ जाता है ऊपर में। और ये पैड जो मतलब ब्लड को एक जगह में स्ट्रक नहीं करता है, चारों तरफ़ स्प्रेड कर देता है। तो ये विस्पर पैड में यही पैड मुझे ज़्यादा अच्छा लगा बाकी का तुलना है, क्योंकि ये पैड का जो मतलब ब्लड जब इसमें पड़ता है तो स्प्रेड कर देता है, एक ही जगह में स्टक नहीं रहता है, चारों तरफ़ फैला देता है। तो उसमें क्या होता है, उसमें ज़्यादा देर तक चलता है और भीगा भीगा महसूस नहीं होता है, जो काफ़ी अच्छा लगता है, जिसमें रैशेस नहीं होने का चांस है और अनकम्फर्टेबल फील नहीं होता है इससे। और जो पैड में स्टक हो जाता है ब्लड मतलब एक ही जगह में तो भीगा भीगा महसूस होता है और जर्म लगने का चांस होता है, उसके बाद रैशेस होने का, इचिंग होने का चांस होता है। तो ये पैड में मुझे विस्पर का काफ़ी मतलब काफ़ी पैड मैंने यूज़ कर ली हूँ, तो इसका अलग से रिव्यू वो सब पैड का ही है, आप देख सकते हो, मेरा चैनल एक्सप्लोर कर सकते हो। तो वो मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, ज़्यादातर थिन पैड मुझे अच्छा नहीं लगता है, मुझे अच्छा मतलब मुझे नहीं लगता है। अब सबका अलग अलग चॉइस है। तो ये हेवी फ्लो में आप यूज़ कर सकते हो, तीन से चार घंटा ये हेवी फ्लो में आपको दे देगा। ओडर को कंट्रोल करता है ये, इसमें अच्छे से फ्रेगनेंस दिया हुआ है, अच्छे से ओडर को ये कंट्रोल कर देता है। और पहले ही बताई हूँ मैं, जेल बेस पैड नहीं है। हाँ, और एक बात है, ये प्लास्टिक की टॉप सीट है तो गर्मी गर्मी फील हो सकता है, और प्लास्टिक की टॉप सीट है इसलिए इसका जो ड्रॉबैक है ये चिपक जाता है हम लोग का स्किन में, तो जब मतलब बैठते हैं तो हम लोग का स्किन के साथ चिपक जाता है, जो थोड़ा अच्छा नहीं लगता है मुझे। और ये <clears throat> इसका जो प्लास्टिक है, प्लास्टिक काफ़ी सॉफ्ट है, तो ख़राब नहीं है, काफ़ी सॉफ्ट है। आप यूज़ कर, आप ये ले लो, बहुत अच्छा है, ठीक है। टीनेजर के लिए बहुत अच्छा है। टीनेजर जो <clears throat> मेरा वीडियो देख रहे हो या जो नहीं लिए हो अब तक इस तरह पैड, तो आप विस्पर का ये वाला पैड तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। काफ़ी सस्ता में अच्छा पैड विस्पर प्रोवाइड कर रहा है। बाकी जो Whisper ultra clean, Whisper ultra choice sorry soft जो आता है एक्स्ट्रा जो थिन में आता है वो एकदम घटिया लगता है मुझे, एकदम पसंद नहीं है मुझे, वो काम नहीं करता है एकदम ज़्यादा देर तक। तो यही है, तो आप लोग ले सकते हो। वीडियो कैसे लगा बोलिएगा, और फ्रेंड्स वीडियो में क्या क्या इम्प्रूव करना है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बोलिएगा, जिससे मैं अपना वीडियो और भी इम्प्रूव कर सकती हूँ, ठीक है। और प्लीज़ शेयर शेयर कर दीजिएगा वीडियो अगर अच्छा लगा तो, और सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बहुत ही आ, मतलब मोटिवेशन लेके कर रही हूँ वीडियो, तो आप लोग अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे, मेरा वीडियो अगर नहीं देखोगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो अगर।